बीएसपी के नगर सेवाएँ विभाग द्वारा सालों से खुर्सीपार स्थित बीएसपी के आवास में अवैध रूप से निवासरत कब्जेधारी को निकालने बेदखली कार्यवाही की गई। कब्जेधारी को आवास खाली करने पूर्व में कई बार नोटिस जारी किया जा चुका था। कार्यवाही के दौरान कार्यपालक, मजिस्ट्रेट और छावनी थाने का पुलिस बल भी मौजूद था।
भिलाई इस्पात संयंत्र के आवासों में आवास दलालों के जरिए अवैध रूप से निवासरत लोगों को बेदखल करने बीएसपी के नगर सेवाएँ प्रवर्तन विभाग द्वारा कुछ दिनों पूर्व महाअभियान शुरू किया गया था। महाअभियान के दौरान अब तक टाउनशिप क्षेत्र रिसाली और पटरीपार से बीएसपी के कई आवासों को कब्जेधारियों से मुक्त कर एलआरटी अथवा रख रखाव कार्यालय के सुपुर्द किया जा चुका है। गुरुवार को विभाग द्वारा कार्रवाई करते हुए खुर्सीपार से बीएसपी के एक आवास को कब्जेधारी से मुक्त कराया गया। इस दौरान कार्यपालक मजिस्ट्रेट और छावनी पुलिस का बल भी मौजूद था। कार्रवाई के दौरान घर की महिला सदस्यों और विभाग के अधिकारियों, कर्मचारियों के बीच काफी वक्त तक विवाद की स्थिति बने रही। महिलाएँ अधिकारियों से घर खाली करने मोहलत मांग रही थीं, लेकिन लगातार नोटिस जारी करने के बावजूद मकान खाली नहीं किए जाने से अधिकारी मोहलत देने को तैयार नहीं थे। इस दौरान महिलाओं ने गेट में ताला लगा रखा था। अधिकारी ताला खुलवाने लगातार आग्रह करते रहे। महिलाओं के ताला नहीं खोलने पर कर्मचारियों ने बाउंड्री वॉल कूदकर परिसर में घुसने का प्रयास शुरू किया, लेकिन इसी बीच महिलाओं द्वारा ताला खोल दिए जाने पर कर्मचारियों ने घर के अंदर प्रवेश कर एक एक कर सभी सामानों को बाहर कर दिया। इस दौरान काफी वक्त तक तनावपूर्ण स्थिति बने रही। अंततः घर के सभी सामानों को बाहर कर मकान को कब्जा मुक्त कर दिया गया। गौरतलब है कि रिसाली और टाउनशिप क्षेत्र में बीएसपी के आवासों को कब्जे में कर उन्हें किराए से संचालित करने वाले आवास दलालों द्वारा इन्फोर्समेंट के कर्मचारियों को डराने धमकाने की घटनाएँ सामने आते रही हैं, जिसकी शिकायतें भी पुलिस थानों में दर्ज है। बावजूद इसके विभाग का महाअभियान पूरी गति से जारी है। इन्फोर्समेंट विभाग के पास रिसाली क्षेत्र में अभी भी दलालों के जरिए बीएसपी के आवासों में अवैध रूप से काबिज लोगों की सूची है, जिन्हें मकान खाली करने का अल्टीमेटम दिया जा चुका है। जानकारी के मुताबिक रिसाली क्षेत्र में ठेला लगाकर व्यवसाय कर रहे ठेला संचालकों ने भी बीएसपी के आवासों में कब्जा किया हुआ है। मकान खाली करने की कार्रवाई से बचने सभी भागदौड़ में लगे हुए हैं। बहरहाल सालों बाद अवैध कब्जेधारियों से बीएसपी के आवासों को खाली करवाने शुरू हुई कार्रवाई लगातार जारी रखे जाने की जानकारी अधिकारियों ने दी है। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए Sanjay Dubey.